YouTube channel Let's Learn From Home. This is Dhiranjan Tiwari. So friends, आज हम करंट अफेयर्स की जो हमारी कड़ी चल रही थी, करंट अफेयर्स जनरल नॉलेज आप जो भी कह लो, जिसमें हम जो करंट इवेंट में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो थोड़ी सी इम्पोर्टेंट हों, थोड़े इंटरेस्टिंग हों, उस पर हम कोशिश करते हैं कि लेक्चर रिकॉर्ड करें ताकि बहुत साधारण भाषा में या साधारण चीज़ों में आपको समझ में आ जाए कि वो क्यों है। आज का जो इशू है वो हमारा है पाकिस्तान चीन संबंध। चूँकि भारत चीन संबंध, अमेरिका चीन, बाकी तो सबको पता है, लेकिन पाकिस्तान जैसा कि आप जानते हैं छोटी सी कंट्री है, चीन बहुत बड़ा है, और पाकिस्तान और चीन का संबंध आपस में, हमें सिर्फ इतना लगता होगा कि भारत की वजह से पाकिस्तान चीन एक साथ आए हैं। हाँ ठीक है, ये एक रीज़न है, लेकिन और भी बहुत सारे रीज़न हैं। अब मैंने ये टॉपिक क्यों उठाया है मैं उसके लिए आपको बता दूं। अभी कुछ समय पहले बजट सेशन पे जब बात हो रही थी तो राहुल गांधी ने बोला कि बीजेपी का जब से शासन आया है इस बार, तब से पाकिस्तान चीन और एक साथ आ गए हैं। मतलब कि बीजेपी ने ऐसा मौका दे दिया है कि पाकिस्तान चीन साथ आ गए। और आपको भी पता है कि विंटर ओलंपिक्स अभी शुरू हो गए हैं China में, तो विंटर ओलंपिक्स में इमरान खान भी गए हुए थे। तो उन्होंने China में जाके ये बोला कि वो एक मीडिएटर क्या की भूमिका निभाना चाहते हैं चीन और अमेरिका के बीच में। तो क्या ऐसा हो सकता है कि पाकिस्तान मीडिएटर की भूमिका निभाए इतने दो सब महान शक्तियों के बीच में? तो उसी को लेके आज हम थोड़ा सा बात करेंगे कि राहुल गांधी की बातों में कितनी सच्चाई है और जो इमरान खान कह रहे हैं उनकी बातों में कितनी सच्चाई है कि क्या पाकिस्तान और चीन के बीच में जो संबंध है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आ, पाकिस्तान और चीन का जो पहला संबंध शुरू हुआ उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू हुआ था। जैसा कि आपको पता है कि नाइनटीन सॉरी 1947 में पाकिस्तान आज़ाद हो चुका था भारत से अलग होके ही। उसके अलावा 1949 में China इंडिपेंडेंस हुआ था। तो China उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। तो अब टेक्निकली आप ये कह सकते हैं कि China भारत के बाद आज़ाद हुआ था, लेकिन China के साथ पाकिस्तान का कूटनीतिक संबंध उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू हुआ था, जब पाकिस्तान ने कूटनीतिक शुरुआत की। मतलब भारत ने तो पहले ही वो कर दिया था जब हम हिंदू चीनी भाई भाई की बात कर रहे थे, लेकिन पाकिस्तान ने कब शुरुआत की थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। ठीक है, नाइनटीन फोर्टी फिफ्टी सेवन में पाकिस्तान की शुरुआत हुई थी China के साथ। अब उसके साथ साथ क्या हुआ कि चूँकि हमें पता है कि ये जो Pok है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, हमें पता है कि ये पाकिस्तान के पास है, पर ये जो इलाका था संगचेम का इलाका है जो Pok का हिस्सा माना जाता है, यहाँ पे सॉरी नाइनटीन सिक्सटी में टू में, सॉरी सिक्सटी थ्री में जो पीओका का संगम संगम घाटी है, जो वैली है, उसको पाकिस्तान ने China को दे दिया। ये जिस, जब हम इसकी बात करते हैं जी, यहाँ पे सीओके लिखा है ना, सीओके का अर्थ होता है China ऑक्यूपाइड कश्मीर। ये पहले पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर था, लेकिन बाद में 63 में, 1963 में इसको China ने दे, China को दे दिया। China को देने के बाद क्या हुआ, 1978 में यहीं से काराकोरम हाईवे का निर्माण हुआ। काराकोरम हाईवे, अब काराकोरम हाईवे इसलिए नाम पड़ा क्योंकि यहाँ पे काराकोरम श्रेणी है, जो माउंट की मतलब माउंटेन है काराकोरम, वो यहीं पर है, तो इस, इसका नाम काराकोरम हाईवे पड़ा। यहाँ के थ्रू जाता है जो China और पाकिस्तान को जोड़ता है। अब काराकोरम आपको अगर इस तरह से काराकोरम जो हाईवे है वो इसलिए किया गया ताकि पाकिस्तान और China के बीच में ट्रेड बनने का रास्ता हो सके। आप सोचिए, एक थोड़ा सा टेक्निकल देखिए कि अगर पीओके भारत अपने कब्जे में ले लेता है फिर से, तो पाकिस्तान और China की जो कनेक्टिविटी है वो ख़त्म हो जाएगी। और आपने नाम सुना होगा O B O R O B, one road one belt या one belt one road initiative, वो भी इसी के थ्रू होके जाता है। तो आप सोचिए कि ये जो वैली है ये कितना इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान और China के ट्रेड पर्पज़ से। ठीक है, तो ये हम बात कर रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान China एक साथ आए, तो इसकी बात हो गई। उसके बाद हम बात करते हैं 1970 में अब जो बात हो रही थी, जो इमरान खान ने बोला कि हम मीडिएटर की भूमिका निभाना चाहते हैं या मीडिएटर मीडिएटर बनना चाहते हैं China और अमेरिका के बीच में, वो पहली बार ऐसा नहीं हुआ था। 1970 में भी पाकिस्तान ने मध्यस्थता की थी। ठीक है, तो 1970 में अब मेरा क्वेश्चन ये है कि प्लीज़ आप कमेंट करके बताइए कि 1970 में अमेरिका China का लीडर कौन था, कि China में उस समय कौन से राष्ट्रपति थे और अमेरिका में उस समय कौन से राष्ट्रपति थे, आपको ये बताना है। तो उनके बीच में मध्यस्थता की थी, तो ऐसा नहीं था कि ये पहली बार हुआ है। अब देखिए, पाकिस्तान ने मध्यस्थता की, उसका रीज़न ये था कि अमेरिका जो था वो कैपिटलिस्ट कंट्री थी, China जो थी वो साम्यवादी कंट्री थी। अब क्या होता है कि पाकिस्तान धीरे धीरे अमेरिका की तरफ जाता है। अमेरिका की तरफ जाता क्या है, आप ये कह सकते हैं कि वो अमेरिका की तरफ झुका हुआ था, बट China के करीब भी आ रहा था। इस वजह से पाकिस्तान को इस एक बफर स्टेट की तरह लिया गया और अमेरिका और China के बीच में मध्यस्थता कराने के लिए कि भाई आपसे इसमें जो बातचीत, जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको आप सॉल्व कर लो। ठीक है, तो 1970 में पाकिस्तान ने ऐसा किया था। उसके बाद क्या होता है, 1974 में नाइनटीन सेवेंटी सॉरी फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है कि 1974 में जब भारत ने परमाणु परीक्षण किया था अपना, हमने बोला था ना कि हमारे यहाँ जो परमाणु परीक्षण हुआ था तो हमने ये बोला था कि हमारा नागरिक परमाणु परीक्षण है। इसका मतलब है कि हम ये डिस्ट्रक्टिव पर्पस से हम अपना न्यूक्लियर वेपन्स नहीं टेस्ट कर रहे हैं, वो कंस्ट्रक्टिव है। या तो हम बिजली के लिए बात करेंगे या फिर हम तब करेंगे जब डिफेंसिव होना होगा, हम पहले इस्तेमाल नहीं करेंगे। Not first use, no first use policy जो हम जिस पे हम चले आ रहे हैं। तो ये भारत ने जब परमाणु परीक्षण किया तो क्या हुआ, 1986 में China ने पाकिस्तान को भी यही टेक्निक दी और उन्हें भी यही नाम दिया गया कि भाई ये भी सिर्फ नागरिक परमाणु तकनीक है, इसका कोई पर्पज़ उससे लेना देना नहीं है। तो China ने पाकिस्तान को परमाणु परीक्षण करने की शक्ति दी या परमाणु टेक्नोलॉजी दी, ये सबको जनरली पता होगा। और उसके भी पीछे और एक रीज़न क्या हो सकता है कि भारत अमेरिका के बीच जो परमाणु समझौता हुआ कि हम यूरेनियम ले सकते हैं या टेक्नोलॉजी ले सकते हैं, इस तरह की जब बात होने लगी तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान और China भी एक दूसरे के क्लोज आना शुरू कर दिए। उसके पीछे और भी एक रीज़न ये था कि आगे हो सकता है वो दिख जाए, ओसामा बिन लादेन मारा गया था पाकिस्तान में, और उसके पहले पाकिस्तान ये कहता था कि अमेरिका ओसामा बिन लादेन पाकिस्तान में नहीं है, लेकिन जब नेवी सील ने ओबामा को एबटाबाद में पकड़ा और उन्हें उन, उसको मारा तो पाकिस्तान और अमेरिका के बीच में खटास आने लगी, मतलब उनके रिश्तों में दरार पड़ने लगी। उससे क्या हुआ, उससे जो पाकिस्तान को मदद मिलती थी अमेरिका की तरफ से वो धीरे धीरे बंद होने लगी। अमेरिका उन पे प्रतिबंध लगाना शुरू कर दिया, वर्ल्ड भी उन पर प्रतिबंध लगाना शुरू कर दिया। अब जब अमेरिका पे प्रतिबंध लगने लगा, जैसे अजहर मसूद को कई बार वैश्विक आतंकवादी सूची, आतंकी सूची में शामिल कराने की बात अमेरिका भी करता था और मतलब विश्व समुदाय भी करता था, लेकिन China बार बार उसको वीटो करके या उससे रोक देता था। अब इससे China मतलब जो पाकिस्तान था वो अमेरिका से हट के China की तरफ जाने लगा, ठीक है। और उसके बाद एक और दूसरा जो रीज़न, मतलब नेक्स्ट जो रीज़न है वो ये है कि पाकिस्तान की जो ख़राब हो रही थी आर्थिक स्थिति, क्योंकि पहले उसे अमेरिका से आर्थिक मदद मिल जाती थी, आईएमएफ से मिल जाती थी, एफएटीएफ, मतलब बहुत सारी चीज़ें थी जहाँ से मिल जाती थी, लेकिन वो धीरे धीरे बंद हो रही थी, प्रतिबंध लग रहा था। तो इसके पास एक ही ऑप्शन बचता था कि वो चीन से अपनी सहायता मांगे। अभी हम बात कर रहे थे कि बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान क्यों ऐसा चाह रहा है। अभी हम आगे बात करेंगे कि ठीक है पाकिस्तान की तो मजबूरी है, लेकिन चीन क्यों कर रहा है, तो हम उस पर भी बात करेंगे। तो अभी हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उनकी आर्थिक स्थिति जब ख़राब होने लगी तो अभी जो इमरान खान जो China गए हैं विंटर ओलंपिक्स के लिए, ठीक है, कश्मीर तो उनका एक मुद्दा है क्योंकि वो हर जगह जहाँ भी जाते हैं कश्मीर की बात उठाते हैं, लेकिन उसके अलावा वो थ्री ट्रिलियन या बिलियन डॉलर की डिमांड करने भी गए हैं कि उन्हें कुछ पैसे मिल सके। सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि वहाँ से पैसा मिला या ना मिला, लेकिन उन्होंने 91 करोड़ 91 करोड़ रुपए या 91 करोड़ डॉलर China को सेंक्शन कर दिए, सॉरी श्रीलंका को सेंक्शन कर दिए कि हम श्रीलंका की आर्थिक मदद करेंगे। ये बात पाकिस्तान कह रहा है। आप सोचो कि जो खुद के, जिसके पास खुद के खाने के लाले पड़ रहे हैं, वो दूसरे को मदद करने की बात कर रहा है। ठीक है, ये तो रही थोड़ी सी अलग बात। हमने बात की कि हम पाकिस्तान China के साथ क्यों हैं, ठीक है, और उसे भी पता है कि भारत के साथ कॉन्फ्लिक्ट है China का भी पाकिस्तान का भी। अब पाकिस्तान को इतना समझ में आ रहा है कि भारत तो China जब दुश्मन है तो होता है ना कि दुश्मन का दुश्मन हमारा दोस्त होता है, तो वो टेक्निक थोड़ी सी वहाँ पे लगाई जा रही है। अब हम बात करेंगे कि China क्यों चाहता है कि पाकिस्तान के साथ मिले या पाकिस्तान उसके साथ रहे। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि China भी विस्तारवादी नीति को बढ़ावा देता है। हांगकांग पे कब्जा कर रखा है, वो कहता है कि हांगकांग की जो स्वायत्तता है वो पूरी तरह से नहीं है। अब हांगकांग का क्या इशू है, अगर आप चाहेंगे तो उस पर भी एक लेक्चर हो सकता है। बस मोटा मोटा ये समझ लो कि हांगकांग ब्रिटेन ने हांगकांग China को दिया था इस शर्त पे कि हांगकांग की जो स्वायत्तता है, ऑटोनॉमी है, वो बनी रहेगी। पर China कहता है, अब कह रहा है कि नहीं, ऐसा नहीं है, हांगकांग की अपनी ऑटोनॉमी नहीं है, वो जैसे बाकी टेरिटरी हैं वैसे ही China के अंदर हांगकांग की भी आएगा। ठीक है, एक तो ये। दूसरा वियतनाम। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा ये देख लीजिएगा, ये वियतनाम नहीं है, ये ताइवान है। ठीक है, हो जाता है नाम में थोड़ा सा वो टाइपिंग। तो ताइवान को China भी इंडिपेंडेंट नहीं मानता, वो कहता है कि ये हमारी टेरिटरी है, जबकि ताइवान खुद को अलग वो करता है, जैसे जिसको आप चीनी ताइपे बोलते हैं। ठीक है, और साउथ चाइना सी का तो सबको पता है कि साउथ चाइना सी का क्या मैटर है कि दक्षिणी चीन सागर को चीन अपना बोलता है, बाकी जो कंट्रीज़ हैं वो कहती हैं कि नहीं ये इंडिपेंडेंट है। ठीक है, अब पाकिस्तान उस पर China का साथ देता है, हालांकि पाकिस्तान की मजबूरी है, लेकिन China को एक मौका मिलता है कि पाकिस्तान मतलब एक ऐसी कंट्री है जो हमारे साथ है, क्योंकि पाकिस्तान को तो सपोर्ट चाहिए, सॉरी China को तो सपोर्ट चाहिए कि कौन कौन सी कंट्री उसके साथ हैं, तो पाकिस्तान उसके साथ है इस मैटर पे, तो इसलिए पाकिस्तान का साथ उसे चाहिए, पहला तो ये। उसके बाद कई बार अजहर मसूद को वैश्विक आतंकी सूची से बाहर रखने की कोशिश China ने किया था, लेकिन फाइनली वो वैश्विक आतंकी सूची में शामिल किया गया उसे बाद में, लेकिन China ने बहुत कोशिश की। दूसरा, अब जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि ग्वादर पोर्ट के जरिए अरब सागर में सीधी उपस्थिति। हमने बात की थी इसके थ्रू, जो काराकोरम हाईवे थ्रू है, इसके थ्रू यहाँ से जाके सीधे ये जो ग्वादर पोर्ट है यहाँ से होते हुए इसकी उपस्थिति, China की उपस्थिति सीधे यहाँ हो जाएगी और वो अरब सागर में आ जाएगी। क्योंकि हिंद महासागर में आने का, इंडियन ओशियन में आने का कोई और जरिया है नहीं, सपोज मतलब आ, सिर्फ साउथ चाइना सी के थ्रू आ सकते हैं बे ऑफ बंगाल के थ्रू, लेकिन यहाँ पे ये नज़दीक है, तो इसलिए भी ये बहुत ज़रूरी हो गया है कि पाकिस्तान China के साथ रहे या China पाकिस्तान को अपने साथ मिला के रखे। उसके अलावा अफ़गानिस्तान पे जो पकड़ है वो तब तक मजबूत, क्योंकि अफ़गानिस्तान के साथ डायरेक्ट सीमा China की नहीं लगती, और अगर अफ़गानिस्तान पे नज़र बना के रखनी है, अफ़गानिस्तान पे अपनी पकड़ बना के रखनी है, तो पाकिस्तान पे पकड़ बनाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए वो पाकिस्तान को अपने से दूर नहीं कर सकता। पाकिस्तान जब भी मदद के लिए जाता है, China उसके साथ मदद का मदद का हाथ बढ़ाता है। रीजन यही सारी चीज़ें हैं, ठीक है। उसके अलावा उइगर मुसलमान, चूँकि जो आईओसी हैं, आईओसी कंट्री हैं, इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन जो कंट्रीज़ हैं, उनमें पाकिस्तान एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। मतलब हमें लगता है कि पाकिस्तान बहुत बोलता है या जो भी है, उसके अलावा जब आप इस्लामिक वर्ल्ड की बात करते हो, इस्लामिक कंट्रीज़ की बात करते हो, उसमें टर्की और पाकिस्तान ये दोनों बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। अगर इकोनॉमिक आर्थिक रूप से सॉरी पाकिस्तान इकोनॉमिक रूप से स्ट्रांग होता तो शायद आईओसी में सबसे बड़ा लीडर हो सकता था, आ, लेकिन हालांकि ऐसा है नहीं, पर उसकी पकड़ है। तो जब ये खुद कहते हैं कि हम मुस्लिमों के हिमायती हिमायती हैं, क्या कहते हैं उसको, हिमायती हैं, जैसे जब कश्मीर के मुस्लिम्स के बारे में बात आती है तो आवाज़ उठाते हैं, लेकिन उइगर मुस्लिम्स की जब बात आती है तो ये चुप रहते हैं, और पूरा विश्व जानता है कि उइगर मुस्लिम के साथ China में क्या किया जा रहा है, लेकिन एक इस्लामिक कंट्री होने के नाते पाकिस्तान जब इस पर चुप रहता है तो China को उसकी ज़रूरत है। ठीक है, इस पर समझ में आ गया। एक लास्ट जो मेन टॉपिक है वो ये है कि जैसे भारत में नक्सली हैं या सेपरेटिस्ट हैं या जिनको हम अलगाववादी कहते हैं, वो इस तरह से एक पाकिस्तान में भी शिनजियांग जो राज प्रांत है वहाँ पर ईस्ट टर्क तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, ठीक है, East Turkestan Islamic Movement E T I M ऐसा करके एक ग्रुप है जो शिनजियांग प्रांत में बहुत ज़्यादा इस तरह की एक्टिविटीज़ करता है। तो उससे लेकर और उस वो जो ऑपरेट किया जा रहा है वो पाकिस्तान से ही ऑपरेट किया जा रहा है, पाकिस्तान से, तुर्किस्तान से। तो इसलिए पाकिस्तान को अपने साथ लाना अब चीन के लिए ज़रूरी हो गया है, ताकि वो इस तरह के जो विद्रोह होते हैं या इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनको भी कंट्रोल कर सके। इसलिए पाकिस्तान को China अपने पास रखना चाहता है। और और एक इंपॉर्टेंट आप देखो, जब आप बात करते हो, आपने नाम सुना होगा strings of pearls. String of pearls का मतलब होता है कि China भारत को घेरने के लिए एक माला की तरह इस्तेमाल कर रहा है। जैसे ग्वादर पोर्ट की हम बात कर रहे हैं, ग्वादर पोर्ट को अपने कंट्रोल में लेने के लिए पाकिस्तान की ज़रूरत है, इसलिए वो पाकिस्तान को नहीं वो कर सकता। तो ईस्ट में हो गया। साउथ में क्या है, साउथ में जो श्रीलंका है, स्पेशली यहाँ है श्रीलंका और थाईलैंड, श्रीलंका में भी हम्बनटोटा पोर्ट है, वो भी China अपने कब्जे में ले रहा है, या फिर उस वो मतलब वो जो डेवलपमेंट हुआ है उसका वो चाइनी कंपनी ने किया है, तो उसको भी अपने कंट्रोल में लेने की बात कर रहा है, यहाँ पर भी अपनी एक्टिविटीज़ कर रहा है। ऊपर से चिटगांव जो एयर वो है, चिटगांव पोर्ट, उसको भी China ने फाइनेंस किया है और China उसको भी कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। तो इस तरह से जो भारत की नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, आप स्पेशली देखो ये जो रास्ते दिख रहे हैं आपको, ये जो डॉटेड है, ये है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स कि China भारत को घेरने की नीति पे काम कर रहा है और इसलिए उसे पाकिस्तान की बहुत ज़रूरत है। और भारत को कहीं ना कहीं इंगेज रखने के लिए, क्योंकि China ऐसी कंट्री है कि खुद को ये दिखाने की कोशिश करता है कि वो बहुत रिस्पॉन्सिबल है इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू और किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू, तो वो डायरेक्ट इंडिया के साथ भिड़ नहीं सकता। अभी कुछ दिनों से उसका कॉन्फ्लिक्ट बढ़ा है, पर वो डायरेक्ट नहीं भिड़ सकता, तो वो कहीं ना कहीं पाकिस्तान को हेल्प करता है कि पाकिस्तान भारत के साथ हमेशा क्योस करता रहे, ताकि वो अपनी चीज़ों को भारत को कहीं ना कहीं पाकिस्तान के साथ बिजी करे और उसके डेवलपमेंट या भारत की डेवलपमेंट रोके या बाकी जो चीज़ें हैं उसको लेके। तो ठीक है, I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा कि पाकिस्तान और China का रिलेशन क्यों है या कैसा है। तो अगर आप किसी टॉपिक पे चाहते हैं कि कुछ और किया जा सके तो प्लीज़ बताइए, और प्लीज़ सजेस्ट कीजिए कि इसमें कुछ और सुधार करना हो या कोई चीज़ आप चाहते हैं कि ये चीज़ें समझ में नहीं आई या मैं को कैसे बेटर कर सकता हूँ, प्लीज़, तो मोस्ट welcome, आप प्लीज़ कमेंट कीजिए। Thank you so much, keep watching.